साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने परिवार में। कैसे हैं आप सभी? आशा करते हैं कि आप बहुत अच्छे होंगे। आप में से बहुत सारे लोगों ने यूपीपीएससी का यूपीपीएससी का आपने जेई का फॉर्म अप्लाई किया होगा। वही जेई का फॉर्म जो इंटरव्यू बेस पर था और जिस पर Selection मात्र Interview से होना है, यानी उसमें कोई रिटन एग्जाम नहीं है ऐसा बोला गया है, और उसमें सिर्फ और सिर्फ आपका Interview है। तो उसको हम जानेंगे कि UPPSC JE में आप कैसे आपका Selection होगा, हम ये जानेंगे कि कैसे आप UPPSC JE में जा पाएंगे। और दूसरी बात अगर मैं बात करूं तो ये यूपीपीएससी की एक नोटिस है जिसमें विषय सब्जेक्ट, ये हालांकि ये 24 मई की है, लेकिन इसमें सब्जेक्ट आप देखिए लिखा है कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित की जाने वाली प्रतियोगी परीक्षाओं के समुचित संबंध प्रबंधन के संबंध में, यानी कि जितनी परीक्षाएं हैं उसको अच्छे तरीके से समुचित तरीके से प्रबंध कराया जाए। यूपीपीएससी में आपकी एई की भी वैकेंसी आएगी, मैं आपको बता दूं, और एई की जो वैकेंसी है वो आपको देखने को आप कह सकते हैं कि थोड़ा सा लेट हो सकता है, मतलब इस लास्ट के अंत में आपको एई की वैकेंसी देखने को मिल सकती है। अगर नंबर की बात करें तो नंबर 60 से लेकर के 90 के आसपास में आपको वैकेंसीज देखने को मिल सकती है, ऐसा अनुमान है। लेकिन हालांकि ऐसी कई नोटिस आ चुकी हैं, लेकिन यूपीपीएससी अगर एग्जाम सही से कंडक्ट करा दे तो ये सबसे बड़ी बात होगी। आइए ज़रा हम जानते हैं यूपीपीएससी में जो हमारा जेई का पेपर होने, माफ़ कीजिएगा, जो जेई का Interview होने वाला है, उस Interview को देखा जाए तो किस बेसिस पर आएगा। तो Interview में आप याद रखिए दो फेज में आपका Interview होगा, एक फेज आपका टेक्निकल और दूसरा फेज आपका self evaluation. Self evaluation technical क्या होता है? टेक्निकल में आपसे टेक्निकल के सारे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और टेक्निकल सब्जेक्ट में सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट होगी वो आपकी मशीन और power system. Machine power system के छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट आपके पूछे जाएंगे और आपसे बेसिक इलेक्ट्रिकल के छोटे-छोटे सर्किट को सॉल्व कराया जा सकता है बी डबल ई के, याद रखिएगा। तो सर्किटरी सिस्टम में nodal mesh analysis, KVL KCL लगाना, लूप, सुपर मेश, ये सब आप सुपर नोड, आप इन कॉन्सेप्ट को याद रखिएगा, ठीक है। और इसमें आपका मशीन पावर सिस्टम के बेसिक बेसिक क्वेश्चंस, ये क्वेश्चंस आप याद रखेंगे, छोटे-छोटे क्वेश्चंस। आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि जो थर्मल पावर प्लांट में हमारी चिमनी है, चिमनी की हाइट कितनी होती है, क्योंकि पहले कई बार Interview में ये क्वेश्चंस पूछ दिए गए हैं। तो आपको ऐसे प्रकार के क्वेश्चन से तैयार रहना है Interview के लिए। अब देखिए इलेक्ट्रॉनिक्स में वो छोटी-छोटी चीजें, टीटीएल क्या है, ट्रांजिस्टर आपका क्या होता है, फिर उसकी बायसिंग कितने प्रकार की होती है, गेट सोर्स ड्रेन से आप क्या समझते हैं, और आपका binary conversion, logic gate binary conversion, बस इतना ही। इतना अगर आपका बेसिक बेसिक तैयार है इन सब्जेक्ट का, तो आपका UPPSC आपका जो जेई का Interview है वो क्लियर ही नहीं बल्कि आपका उसमें Selection भी फाइनल हो जाएगा। हालांकि अभी डिपार्टमेंट की तरफ से कोई इसकी निश्चित डेट नहीं आई है, लेकिन जल्दी इसकी निश्चित डेट आ जाएगी। तो ये है आपका। और सेल्फ इवोल्यूशन आपका क्या होगा कि सेल्फ में आपसे कोई भी क्वेश्चंस, आपके बातचीत करने का तरीका, आपका बैठने का तरीका, आपके बोलने का रिप्रेजेंटेशन, ये सारी चीजें सेल्फ इवोल्यूशंस में देखी जाती हैं। तो इसके लिए आपको खुद पर तैयारी करनी है, खुद से तैयारी करनी है, शीशा के सामने खड़ा होकर आपको बोलना है, आई टू आई कॉन्टेक्ट होना चाहिए। जब भी आप Interview में जाएं तो I to E double E, eye to eye contact आपका होना चाहिए उस एग्जामिनर से और आपसे। अगर आई टू आई कॉन्टेक्ट नहीं है then examiner will realise that you don't know anything, okay, या आपको ये समझेगा कि आप सेल्फ कॉन्फिडेंटल नहीं है। तो इसलिए आपको आई टू आई कॉन्टेक्ट रखना है और सारे क्वेश्चन का सटीकता से जवाब देना है। मान लेते हैं कि अगर आपको कोई क्वेश्चन का जवाब नहीं आता है, ठीक है, तो एट that time आपको पैनिक नहीं होना है, आपको बड़े शालीनता से कहना है कि sir really I don't know about this question. तो आप यहां पर सॉरी भी बोल करके आप अपना मतलब कि लास्ट टाइम पर ये लास्ट मोमेंट होगा, लेकिन आपको कोशिश करना है कि आपको सारे क्वेश्चंस का आंसर देना है। आप बेसिक बेसिक पढ़िए, ज्यादा आपको डेरिवेशन न्यूमेरिकल करने की जरूरत नहीं है। बेसिक बेसिक कॉन्सेप्ट आप पढ़ते हैं तो आपका UPPSC JE के लिए पूरा का पूरा तैयारी हो जाएगा। जो सब्जेक्ट मैंने बताया है उसको मेन रेफरेंस लेके चलें और सेल्फ इवोल्यूशन पर अपनी खुद से प्रैक्टिस करें। बाकी नेक्स्ट मिलते हैं अगले अपडेट्स के लिए। किसी को कोई भी इंफॉर्मेशन रिगार्डिंग विद Interview चाहिए तो आप हमारे व्हाट्सएप पर हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। Thank you so much. और हाँ, लास्ट टाइम जाते जाते एई की जो वैकेंसी है वो आएगी यूपीपीएससी में कितना, 60 से 90 के आसपास में। ये आपको इस महीने, इस साल के लास्ट लास्ट में देखने को मिल जाएगा। थोड़ा सा भी खिंचातानी है, लेकिन वैकेंसीज फिर भी आएंगी। ये विभाग द्वारा बोल दिया गया है कि जितनी भी वैकेंसीज हैं उसको अच्छे तरीके से भली भांति, अ, फुलफिल किया जाए। ये आपकी नोटिस है पूरी की पूरी, आप इसको देख सकते हैं, पूरा का पूरा ये नोटिस है। इसमें ये लिखा गया है कि जो भी एग्जाम होना है, वैकेंसीज हैं, उसको रिलीज करवा करके अच्छे तरीके से कायदे से उसका पेपर लिया जाए। ओके, चलिएगा, तो thank you so much अभी के लिए। कोई भी क्वेरीज, कोई भी क्वेश्चंस हो आप कमेंट बॉक्स में भेज दें, मैं उसका जरूर से जवाब दूंगा। Thank you.